हेलो दोस्तों स्वागत था कि इंगर्शा चकाथ में गाइस काफी सारे लोग मुझसे पूछा करते हैं कि सर आपने कितना पैसा बनाया आप प्लीज अपना एंटेम शेयर करें आप अपना वेरिफाइड प्रॉफिट लॉज टेटमेंट शेयर करें सब चीज आपको अपने अकाउंट का दिखाने वाला हूँ और मैं एक एक करके आपको अपने सारे अकाउंट शो करने वाला हूँ इंपॉर्टन क्या है यह वीडियो बनाने का परपस मेरा आपको कोई बहुत बड़ा लॉलिपॉप देने का नहीं है कि भाईया हाँ यह देखो मैंने बना लिया इस सब पार्टन पार्सन लॉस भी होता है प्रॉफिट भी होता है दोनों मार्केट के ही गेम है बट सब्सक्राइब सब्सक्राइब कोरें बरना देखोम स्बंने की कोशिश कर रहा हो सब को यहीं लॉस करता है खल्क में सबड़ा मैंने का यहवह चिर्द था वहाँ पर उनके साथ मैं ट्रेड किया करता था नो डॉट जब दो हजार जहां से समझना दो हजार आठ में जब आईटी बबल फटा था जब दो जार आट में मार्केट में क्लाश आया है तो उस टाइम पे सत्यम का शेर मेरे पास 180 178-80 के रेट में भी पड़े हुए थे 500 शेर थे मेरे पास सत्यम के उसको भी मैंने प्रफिट में कंवर्ट किया था वो सब तक तुक का ट्रेड़ी किया था तो उस टाइम मैंने अच्छा पैसा बनाया थोड़ा बहुत उस पैसे सो यूटलाइस कर लिया उसके पापा से और पैसे लिए उसको लगाया सारा डूं तो गाइस चलिए मैं दिखाता हूँ कुछ सीखने की कोशिश करेंगे क्या मिस्टेकस थी वो लर्निंग करने की कोशिश करेंगे क्या आपको 고 जाहिए वो देने कोशिश करूँगा और मेरा एक ही मंत्रा है सीखना उससे है जो खुद मार्केट में एक्सपॉर्ट हो जो ख माके में पैसा बना रहा है मैं अपनी बात नहीं करा किसी को भी जो भी माके में पैसा बना रहा है जिसको आपकर सेट होता है कि यह इसका भी बेर मुझे सेट है उसको फॉलो करा चलिए इन्वेस्टिंग, स्कैल्पिंग, स्विंग, ऑप्शन, क्या आपको हो ना मैं आपको दिखाता हूँ जो भी अकाउंट है मेरे पास है मेरा खुद का फंड है अपने बलबूते पर बनाया है सर किसी से उधारी पे नहीं किसी से कुछ नहीं देरे-देरे कच्छों की तरह चल अगर मैं बात करूँ चल तो यह गाईस मैं सबसे पहले जिरुधा के अकाउंट बाता हूँ इन्वेस्टिंग में आप लोग कितने स्टॉक्स रखते हो कितने स्टॉक्स रखते हो आप अपने पॉर्टफोलियो में मेरे पास 216 स्टॉक्स है मैं विडियो को बहुत छोटा बनाओगा फटाफट बनाओगा 216 स्टॉक्स इन माई पॉर्टफोलियो अब मजे की बात है सरा आप ट्राक कैसे करता हो मैं यही आपको सिखाने की बात करता हूँ 216 स्टॉक्स एक पॉर्टफोलियो में है अगर मैं दूसरे पॉर्टफोलियो की बात करो आप देखो यहा लो पोड़ों किये कर मैं बात करों तो मैं कैसे मैलेज करता हूं sir एक स्टॉप को एलिसिस करने के लिए मुझे मातर तीन सेकेंड लगता है this is my psychology मेरा एक setup है मेरा एक rule-based setup है मैं उसको बना रहा है तो तीन सेकंड में अगर इन स्टॉप एलिसिस करने के वह एक हूँ तो 500 stocks हो तो आप calculate करो मुझे कितना time बगने वारा है यह मैं अपने students को भी सिखाता हूँ बात की बात है चलो अभी bad बात करते है अगर मेरे पाद 216 stocks है sir investment मेरा 1.41 करोड का है जहाँ पे मेरे को 2.40,000 का मेरा profit आ रहा है अगर मैं बात करू total investment यह refresh भी कर देता हूँ आपको लग रहा हूँ कि यह कुछ गडबन कर रहा है यह कर रहा है जो भी है refresh कर देता हूँ almost 68% का portfolio का ROI मेरा आ रहा है और आज मेरा इस वीडियो को बनाने का दूसरा purpose भी है वो वीडियो के लाशन बता हो ठ्यान से समझना क्या market एक top तो नहीं बन गया है आज मैं इसलिए तो नहीं बना रहा हूँ वीडियो की यार मैं अब profit booking करके बैड जाओंगा भलेच है मुझे पैसा नहीं बने चलेगा लेकिन जब crash आएगा तब मैं market में एंटर करने वालो ऐसा तो नहीं है क्या ये सई टाइम में market में portfolio बुक करने का सारे answers इस वीडियो के मादन से मिलेंगे stay tune with king research ठीक है अब सार देर क्रोड का portfolio टाइक क्रोड पर बंट रहा है almost 70% का ROI आपको यहाँ पर देखी रहा होगा अब मज़े की बात है 216 stocks जो मेरे portfolio में है बहुत लोग नहीं जानते हैं सीख लो मेरे भाई हो सकता है आप 10-15-20 stocks आपको बहुत लोग बोलेगे कि 10-15-20 stocks बहुत होते हैं सर सबकी अपनी strategy होती है सबकी अपनी रड़नीटी होती है अगर आपके पास भी है मुझे comment करके बताओ किसके पास कितने आपके portfolio में कितने stocks है प्लीज comment करके जरूर बताना अब सबकी अपनी strategy है मेरी अपनी खुद की strategy है तो भाईया मैं तो बिलीव ही नहीं करता है कि एक शौर 10-15-20-50 share मैं तो यह चाता हूँ कि एक छोटा सा capital मैं हर share में लेता जाओ चैजार मार्केटर में share है चैजार में से अगर 600 share भी पकड़ दो जो कोई दिक्कत नहीं फर्क नहीं पड़ता क्योंकि आने वाले टाइम में इनी stock में कोई बैटर नहीं कर सकता multiple return मना दे हमने सुनाए ना कि अगर आपने एक लाख रुपे निवेश किया होता तो वह आज पांच कुर्ट रुपे बने है अगर आपने 10,000 रुपे निवेश किया है तो वह आज आपकी डेट में आपके कितने 50,000,000 रुपे बने हैं तो ये multiple returns है जब आप multiple stocks में बैट नहीं करोगे तब तक नहीं बनने वाला यही मैं आपको सिखाने की बात कर रहा हूँ तो मैं उस चीज को यूज करके बैट करता हूँ अच्छा मेरा कोई बहुत तगड़ा श्टॉक नहीं है कि मैंने दो कोड़ रुपे एक ही पोड़ लगा रुपे पचास लाग रुपे एक ही पोड़ आप देखो सर दो शेर ए यह देखो पॉली कैम मातर 700 रुपे का शेर लिये है 2400 शेर है Oxford shop में कितने % आ रहे यहिए 652% आ रहे है 652% आ रहे है ।क कौन बैता है बोलता है कि इन्वेस्टिंग से पैसा नीए पैसा तो बनता है आप थुद देख लो 2004 रुपे की इन्वेस्टमेंट में अगर मैं सा के पॉर्टफोलियों में 600 प्लस स्टॉक आरोई आ रहा है 600 500 परसंट आ रहा है अगर मैं लॉस की बात करूं 500 600 परसंट आ रहा है अगर मैं लॉस की बात करूं तो आक्सिमम लॉस मेरे एक स्टॉक में 32 परसंट का रहा है इंवेस्टेट कितने 9000 रुपए करेंट वैलियो है आप 4000 कर नॉस है तो 15000 का मात्र इंवेस्टेट है उसमें 32000 का रहा है आप खुद परसंटेश साइज देख लो अच्छा अब 216 स्टॉक्स में से आप कैल्कुलेट करो कितने स्टॉक्स मेरे रेड है एक दो तीन चार पांच छह साथ आठ नो दस ग्यारा बारा ठीक है बारा ज्वारी से 23, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22, 22 ठीक है टेग हैं 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 वीकासरी से से सरीक टेस 22, 33, 25, 36, 37, 38, 39, 40, रकाश तक है 40, 41 आपको यही समझाने के कोशिश कर रहा हूँ सिर्फ और से सिस्टम को शोड़तों ग्रीन देगा प्रफट देगा आपके पास वह लज़ा है सही time पर 6 stocks की entry और सही time पर 6 stocks की exit पस इन दो चीजों के आपको focus करना आपका पासा बगा चाले हो जाएगा but multiple stocks में लगाओ sir अगर 100 stocks है मैंने अगर 200 stocks लगा रहे हैं इन में से अगर मेरे 20 stocks probability ज़्यादा है multiple return देने के है की नहीं और अगर आपने 20 stocks buying किये तो वो 20 stocks में उसमें कितनी probability है multiple return देने के लिए आपको ही पता है 20 में से 10% कहता हो तो 20 में से 10% 2 stocks है अगर मेरे पाद 200 stocks है 200 में से 20% कितने हो गए 40 stocks मेरे को multiple return देने का दमकम रखता है तो भाईया जब हमारा इंडिया एक हब बन चुका है start-up का तो भाईया कंपनीया निकार हो ना start-up वाली अच्छी ची कंपनी जिसको आप believe करते हो कि हाँ यह mid-caste 239 almost 68% आ रहो है तो मैंने पिछले साल कितना बुक किया यह समझतों यह देखो सर यह console है अगर मैं बात आपको मैंने equity का लगा है 31 March ठीक है equity का लगा है यह आपके सामने है 40,000,000 रुपीस मैंने इसमें बुक किया है पिछले साल अपने इस जिरोदा अगर मैं बात करूँ अगर मैं बात करूँ तो आप देख लो यह का मेरा account है जहाँ पे आप देखो यह profit and loss statement की बात कर रहा हूं यहाँ पर मैं एक दिन बोला था कि सर आपके different account होने चाहिए तो अगर आपके पास एक ही account में सब करता हूं तो घडबड़ है भाई तो भाईया मैं investing एक account में करता हूं breakfast account में करता हूं investing एक account में करता हूं हर चीज के लिए अलग-लग account रखा है तो अब मैं एफेंडो 2023 से लेके 31 मार्ट 2024 तक का मैं calculate करके आपको दिखा हूं यह MPM है सर कितने 37 लाक रुपीस का मैंने इसमें profit बुक किया है जिसमें से 3,54,000 रपे का मेरा brokerage गया है और 2,285,000 रपे का अधर बोटा मोटी बात करो तो 34 लाक रुपीस मैंने लास्ट यह बुक किया है यह Realized MTM है यह उन लोग के लिए ज़रत नहीं है उन लोग के लिए है जो लोग धूंड के निकालने में लगे वे हैं तो भाई है मैं सामें से आपको दिखा देखता हूं तो प्लीज आप गुरा मत मालिएगा ठ जिसमें मैंने एक और जिसमें मैं स्काल्पिंग और इंवेस्टिंग सब चीज कर लेता हूं थोड़ा बहुत तो अब आपको मैं वह वाला एकांट भी दिखाता हूं आईए इस स्टॉक इस पोट्फोलियो में भी आप मेरा पोट्फोलियो देख सकते हैं बारासो परसंट आरोई बारासो परसंट आरोई सर्फ पांसो परसंट आरोई फोर्स मोटर मैंने चौबासो रुपे पर बाई किया था आज की डेट में सर एट थाउदन नाइन हंड़ेट रुपीज चल रही है फुर्स मोटर आप खुद देख लो यह आपके साबने राईव है फिफ्टी कितने स्टॉक्स मेरे वाइनस है उसके बाद कितने स्टॉक्स मेरे ग्रीन है आप यह खुद चेक कर लो यह देखो अब क्या यह सही टाइम में प्रॉफिट बुकिंग का यस दोस्तों अब मैं आपको दिखा दूँ इसका फायर्स का कस्तम में जा रहा हूं सब्स्ट अपर मार्च आप बोलोगे तो मैं रिफ्रेश कर देता हूं बहुत लोगों को बिलीव नहीं होगा नहीं यह क्लोन है नहीं यह एप है मेरे भाई कोई फर्क में पड़ता ही है उनको एक्स्क्यूस देनी की जो मार्केट में जैनलिन नहीं है आप आप देख लो यह टोटल 30 लैक्स ठीक है एलाइस ब्लू में कितना किया है 35 लैक्स के असपास और इसमें फायर्स में कितना किया है मेरा 34 लैक्स है तो आप इसको कम्पोजिट कर लीजिए टोटल कर लीजिए 9 1.09 यानि कि एक क्रोड नौ लाग रुपे का लास्ट एर मैंने प्रॉफिट किया है जो कि आप खुद देख लो लाइफ प्रूव आपके सामने है कोई बहुत बड़ा चोड़ा कैपिटल नहीं है बहुत बड़ा चगड़ा नहीं कि 10 क्रोड के उपर मैंने बनाया है मात्र एक देड़ क्रोड के उपर मैंने एक जिरोधा में काम किया है एक क्रोड के उपर मैंने जिरोधा में काम किया है एलाइस ब्लू की बात करो तो 50-60 लाग रुपे के उपर मैं एलाइस ब्लू में काम किया है और फायर्स की बात करो तो फायर्स में 80 लाग रुपे के आसपास डवल एक क्रोड की चाटा दो क्रोड का प्रॉफिट इस साल बुक करेंगे तो इस साल मेरा टार्गेट है कि कम से कम दो क्रोड क्रॉट बॉफिट करों एक छोटे से कैपिटल पे अब बहुत इंपॉर्टन मेरे दोस्तों मैं ये वीडियो बिलाने का परपस मेरा एक और था अब मैं अपना पॉर्टफोलियो और मोस्स सेवंटी परसंट करने जा रहा हूं मैं डरा नहीं रहूं मार्केट में रही हूं मेरे को जो लगता है मार्केट अभी अपने आल टाइम हाई पे बैठी है आप देखो मैं आप तो लॉजिक देता हूं कुछ सीखने को आपको मि लाएगा यह निफ्टी फिफ्टी का चार्ट है आप मुझे देखो 2020 में जो करेक्शन आया था उसके बाद अच्छी खासे भूव आई एकसेप्टेड उसके बाद कुछ करेक्शन आया ही नहीं है यह देखो यहां तक तो ठीक था अब बेस बनाया फिर रैली दिये भाई स इतनी पाउरफुल कंडल दिखी नहीं रही है तो यह ऐसा क्या हो गया है इसके अंदर मार्केट में जस्ट बिकॉस अफ इलेक्शन आने वाला है इसमें यह जीतने वाला है नोबड़ी भी तो गैरंटी कि यही जीतेगा वहरेगा इंपोर्टन क्या है आपको अपना आस-पास दुबारा मिलेगी और 21,000 के बाद फिर मेरे को मार्केट करीब 20,000 के आस-पास मिलेगी और उसके बाद मेरे को मार्केट अगर 16,000 के अस-पास मिलेगी आपको ड़न लग रहा होगा amat na kuch भी बोड़ रहा है sub हो सबता है मैं गलात होंगा मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा लेकिन important क्या है मैं अब यहाँ पर profit booking करने के mood में हूँ थोड़ा बहुत अब मैं चाहता हूँ कि यह 19,200 का level जब आएगा तब एक जो यह market में पहले एक resistance बना है इस resistance को अपने नीचे की तरह बना रहा है आप बताओ यह कौन सा divergence होता है अगर price action अपने higher high जा रहा है बट RSI higher high नहीं ज़रा रहा है तो आप मुझे बताओ यह कौन सा यह इसको क्या बोलते हैं कौन सा divergence बोलते हैं मुझे कमेंट करके चलू बताना तो भाईया अब मैं चाहरा हूँ यह हुचता है और थोड़ा उपर चले जाए 23,000 का 23,147 का यह दो बहुत बड़े हडल है market के अंदर load कर लो जब तक 23,147 के उपर cross नहीं करेगा तब तक मैं fresh enter नहीं लूँगा तब तक सिर्फ और सिर्फ मैं अपनी SIP करता रहूँगा यानि कि systematic investment plan जो मैंने सोचा वह हर महीने जो मैं अपना एक छोटा से investment करता हूँ मैं उसको continue रखूँगा लेकिन हाँ जो market में जैसे तो जो मैं मार्केट में aggressive ट्रेड करता हूँ मैं उसको अब धीरेदे investing के दुनिया से बन कर दूँगा अपना पैसा अपने जेल में डालनूँगा 70% portfolio निकाल कि अभी मैं hold करूँगा cash carry करूँगा अपने पास में और जब मेरे को opportunity मिलेगा दुबारा market यह 19,000 के आस पास तो मैं दुबारा यहां पर entry करूँगा तब तक के लिए मैं यहां पर कोशिश करूँगा कि wait करूँ aggressive investment करने के लिए तो 19,000 आएगा तो यह सही time होगा फिर market में कमाँगा भली एक साल तक next year में ना कमाँगा लेकिन तो एक साल जो नहीं कमाया है वो सर अगर मैंने सही time पर अगर opportunity को ग्राप किया तो वहां पर वो जो एक साल नहीं कमाया है उसका सारा compensation उसके अलाबा next five years का compensation एक साल मा जाएगा अगर आपके सही time पर entry होगी तो no doubt मैं खुछ चाहता हूं market अब की बार 24,000, 25,000 के पार और उसके बाद 30,000 के पार लेकिन speed में नहीं slow and gradually market की खासियत होती है दो एक कच्छवा एक खरगोश आपको सीखना पड़ेगा अगर वो खरगोश बनाए तो गड़बड़ा कच्छवा है तो perfect है कच्छवा long term जा सकता है खरगोश long term race में जीत नहीं सकता यह बाक कर लो मेरी बात nifty bank nifty all time high gold all time high silver all time high भाई उ मैं हाद जोड़के request कर रहा हूँ प्लीज आप अपने financial advice discuss करने के बादे trade करना मैं सिर्फ अपना बता रहा हूँ कि मुझे क्या लग रहा है मैं क्या करना जा रहा हूँ बाकी आप लोग की मर्जिय सही time आएगा मैं फिर सही time पराऊंगा और बताऊंगा कि हो सकता है यहां करते हैं बड़े-बड़े businessmen भी करते हैं सस्ते दान पर कोड़ाओं भरो महंगे रेट पर अपना माल चुक्का और करके निकाल दो दो मैंने holiday पर चलने जाओ मैं खुद holiday पर चलने जाओंगा मैं खुद holiday पर चलने जाओंगा भाईया investing के दुनिया से especially हाँ अपना scalping scalping combo य कब करें exit क्यूं करें हमें कैसे पता चलेगा इतने सारे stocks Harry sir ने लेखिया इसे कम portfolio में दूसरे portfolio में इतने stocks हैं हमें कैसे पता चलेगा यह आपको सीखना पड़ेगा भाई जिसका प्रूफ मैंने आपको अलड़ी दे दिया है 34 लाख रूपीस का यहाँ पर रिलाइज profit ठीक है नेटबॉट की बाद करो 34 लाख रूपीस का यहाँ पर profit ठीक है और अगर मैं जिरोदा की बाद करो तो 40 लाख रूपए equity के अंदर 40 लाख रूपे का यहाँ पर profit हो कि है तो intraday swing scalping सारे मैंने आपको तीन आपको दिखा दिया so this is power of learning this is power of education this is power of you need to have some proper setup जिसके basis पर आप बिलीव करोगे और market से तन से स्टेटली पैसा करो अगर तांक यह सो मच अपना ध्यान रख अपने परिवाह का ध्यान रखो और mark my world सीखना उससे है जो market में खुद घमा करें जहें take care अपना ध्यान रखें